Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 9 मार्च और स्टार्ट करते हैं आज करेन्ट अफेयर्स। पहला क्वेश्चन है हमारा, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है 8 मार्च को। देखिए दोस्तों, 8 मार्च को दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। और आपको बता दें कि यह महिलाओं की सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक और राजनीतिक उपलब्धियों का जश्न मनाने वाला एक वैश्विक दिवस है। और अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2019 की कैंपेन थीम क्या थी? Balance for better, balance for better. और आपको बता दें कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2019 का विषय क्या था? Think equal, build smart, innovate for change. याद रखिएगा, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2019 का विषय think equal, build smart, innovate for change. ठीक है, तो प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस इंटरनेशनल वुमेन्स डे 8 मार्च को मनाया जाता है। इसके अलावा मैं आपको कुछ और महत्वपूर्ण दिवस से रिलेटेड, तिथि से रिलेटेड क्वेश्चन बता देता हूँ जो आपके एग्जाम में पूछा जाते हैं। सबसे पहले मार्च के कुछ जान लेते हैं। तो 4 मार्च को भी राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस मनाया गया था, 3 मार्च को विश्व वन्यजीव दिवस मनाया गया था, 1 मार्च को विश्व भेदभाव रहित दिवस मनाया गया था और 15 मार्च को मनाया जाएगा विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस और 21 मार्च को मनाया जाता है विश्व वानिकी दिवस और 22 मार्च को विश्व जल दिवस, 23 मार्च को शहीद दिवस मनाया जाएगा, 24 मार्च को विश्व तपेदिक दिवस, टीबी दिवस, 27 मार्च को विश्व रंगमंच दिवस। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट आपको बता देता हूं दोस्तों। प्रतिवर्ष 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है, 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है, स्वामी विवेकानंद जी का जन्म दिवस, ठीक है, और 15 जनवरी को थल सेना दिवस, 24 जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस, कब मनाया जाता है बालिका दिवस? 24 जनवरी को। 25 जनवरी को मनाया जाता है भारतीय मतदाता दिवस, नेशनल वोटर्स डे, ठीक है। तो ये कुछ आपको मैं जो दिवस बता रहा हूँ, डेट से रिलेटेड क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं एग्जाम में। अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है 12 अगस्त को, ठीक है, 12 अगस्त को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस, ठीक है। और राष्ट्रीय विज्ञान दिवस अभी हाल में मनाया गया था 28 फरवरी को। इसी दिन जो है रमन प्रभाव की खोज हुई थी। 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस, नेशनल साइंस डे मनाया जाता है, ठीक है। चलिए, तो इतने आप फैक्ट, इतने आप दिवस से रिलेटेड कुछ कुछ याद रखिएगा। उसके अलावा मैं आपके लिए सेपरेट एक वीडियो बनाऊंगा दिवस से रिलेटेड, उसमें पूरा कवर कर दूंगा। तो दिवस से रिलेटेड यदि आपको वीडियो चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगला क्वेश्चन है फिर हमारा, कितनी महिलाओं को नारी शक्ति पुरस्कार प्रस्तुत किया गया है, दिया गया है? तो ये 44, ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों, भारत की राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर यानी 8 मार्च को नई दिल्ली में नारी शक्ति पुरस्कार प्रस्तुत किया। नारी शक्ति पुरस्कार भारत में महिलाओं के लिए राष्ट्रपति भवन में आयोजित किया जाने वाला सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। आपको बता दें कि इस बार इस वर्ष जो है मंत्रालय द्वारा प्राप्त लगभग 1000 नामांकन में से 44 पुरस्कार विजेताओं का चयन किया गया, ठीक है। तो कितनी महिलाओं को नारी शक्ति पुरस्कार प्रस्तुत किया गया? 44। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत और किस देश के बीच कैंसर अनुसंधान पहल पर समझौते ज्ञापन को मंजूरी दी?
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ब्रिटेन के साथ। ठीक है, देखिए दोस्तों मैं आपको बता दूं, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने कैंसर शोध पहल पर भारत और ब्रिटेन के बीच समझौता ज्ञापन को अपनी मंजूरी दे दी है और ये समझौता ज्ञापन चौदह नवंबर दो अठारह को हस्ताक्षर किए गए थे। आपको बता दें कि भारत ब्रिटेन कैंसर रिसर्च पहल उन प्रमुख चुनौतियों की पहचान करेगा जो प्रमुख भारतीय और ब्रिटेन विशेषज्ञों के साथ एक साथ लाकर कैंसर के मुद्दों का समाधान करती हैं। यहाँ पे बात हो रही ब्रिटेन की, तो ब्रिटेन से रिलेटेड आपको पता है ब्रिटेन की सबसे पहले कैपिटल क्या है, तो कैपिटल है लंदन। ठीक है, और ब्रिटेन की जो वर्तमान में रानी है मोनार्क, वो है एलिजाबेथ द्वितीय। प्राइम मिनिस्टर की बात करें तो ब्रिटेन की प्राइम मिनिस्टर थेरेसा मे। ठीक है, थेरेसा मे है। और ब्रिटेन की करेंसी क्या है, पाउंड स्टर्लिंग है ब्रिटेन की करेंसी। तो भारत और किस देश के बीच कैंसर अनुसंधान पहल पर समझौता ज्ञापन को मंजूरी दी है? ब्रिटेन के साथ। चलिए अगला क्वेश्चन है, किसने खान सुरक्षा महानिदेशालय के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये किए हैं दोस्तों option B S I M T A R S. ठीक है, तो इसका फुल फॉर्म क्या है, क्या चीज़ है ये, इसका फुल फॉर्म है दोस्तों safety in mines testing and research station. देखिए जो खान सुरक्षा महानिदेशालय है ये और safety in mines testing and research station ने सात मार्च को एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। आपको बता दें दोस्तों कि व्यावसायिक सुरक्षा के क्षेत्र में तकनीकी ज्ञान साझा करने, व्यवहार्यता और कई अन्य सहित अवसरों की खोज की जाएगी इसमें। ठीक है, और इसके तहत जो है क्वींसलैंड ऑस्ट्रेलिया सरकार के साथ एक प्रमुख प्रशिक्षण और अनुसंधान संस्थान है। ठीक है, तो खान सुरक्षा महानिदेशालय के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं S I M T A R S यानी safety in mines testing and research station. प्रधानमंत्री मोदी जी ने मोदी जी के चुनिंदा भाषणों का संकलन शीर्षक क्या है, जो 8 मार्च को अरुण जेटली द्वारा जारी किया गया था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, सबका साथ सबका विकास। देखिए सो प्रधानमंत्री मोदी जी के चुनिंदा भाषणों का संकलन जिसका शीर्षक है सबका साथ सबका विकास, अरुण जेटली द्वारा 8 मार्च को जारी किया गया था। ठीक है, और सूचना और प्रसारण मंत्रालय के प्रकाशक विभाग द्वारा पांच उपखंडों में प्रकाशित संकलन को हिंदी और अंग्रेजी में दोनों में जारी किया गया था। और इन पुस्तकों में देश के सभी नागरिकों को एक दृष्टि से देखने के लिए प्रधानमंत्री के दृष्टिकोण को दर्शाया गया है। ठीक है, तो इसका नाम है सबका साथ सबका विकास। अगला क्वेश्चन है फिर हमारा, 2019 में लॉन्च किए गए जीआईएस आधारित मैपिंग एप्लीकेशन का नाम क्या है? जीआईएस इस, यानी इसका फुल फॉर्म है जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम। ठीक है, जीआईएस आधारित मैपिंग एप्लीकेशन का नाम है ई धरती। हाल ही में ई धरती ऐप लॉन्च किया गया जो एक नई ऑनलाइन प्रणाली है जहां सभी तीन मुख्य मॉड्यूल यानी परिवर्तन, प्रतिस्थापन और दखिल खारिज को ऑनलाइन किया गया है। आपको बता दें कि लोग अब L N D O website पर जाकर अपने आवेदन ऑनलाइन जमा कर सकते हैं। तो इसका नाम है जीआईएस आधारित मैपिंग एप्लीकेशन का ई धरती।
क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है, मोदी जी ने किस मंदिर के लिए गलियारे और सौंदर्यीकरण का शिलान्यास किया है? काशी विश्वनाथ मंदिर, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों, मोदी जी ने 8 मार्च को वाराणसी में काशी विश्वनाथ मंदिर में गलियारे और सौंदर्यीकरण की आधारशिला रखी है और यह मंदिर गलियारा सभी मंदिरों और उनकी सुरक्षा और रक्षा के लिए आदर्श होगा, ठीक है। और इस गलियारे के मॉडल को तैयार करते समय हमारे शास्त्रों में उल्लिखित सभी नियमों, मानकों और नैतिक मूल्यों को ध्यान में रखा गया है। तो ये काशी विश्वनाथ मंदिर। क्वेश्चन नंबर एट है, सऊदी अरब में भारत का राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? भारत का राजदूत, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, औसाफ सईद को, ठीक है, औसाफ सईद को। डॉक्टर औसाफ सईद को सऊदी अरब में अब भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया। वे वर्तमान में सेशेल्स गणराज्य में प्रमुख भारत के उच्चायुक्त हैं और वह आमिद जावेद, अहमद जावेद की जगह लेंगे जो सितंबर, जो दो, दोस्तों दिसंबर 2015 से सऊदी अरब में राजदूत के रूप में सेवा कर रहे हैं, ठीक है। तो वर्तमान में सेशेल्स गणराज्य के में भारत के उच्चायुक्त हैं। तो अब सऊदी अरब में भारत का राजदूत किसे नियुक्त किया जाएगा? औसाफ सईद को। और दोस्तों यहाँ पे बात हो रही सऊदी अरब की, तो सऊदी अरब से रिलेटेड कुछ आपको क्वेश्चन बता देता हूँ। सऊदी अरब की कैपिटल क्या है? सऊदी अरब की कैपिटल है रियाद, ठीक है, रियाद है कैपिटल। और यहाँ के जो किंग है सऊदी अरब के वो सलमान, और क्राउन प्रिंस है मोहम्मद, ठीक है, क्राउन प्रिंस कौन है? मोहम्मद है। तो ये इतने आप याद रखिएगा। साथ ही यहाँ की करेंसी क्या है? सऊदी रियाल है। सऊदी अरब की कैपिटल है सऊदी रियाल। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा किसे अपना सद्भावना राजदूत नियुक्त किया गया? पद्मा लक्ष्मी, ठीक है, ऑप्शन ए। देखिए, भारतीय अमेरिकी टेलीविजन हस्ती और फूड एक्सपर्ट पद्मा लक्ष्मी को संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी UNDP, United Nation Development Programme, ठीक है, संयुक्त, तो ये आप संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम, इन्हें सात मार्च को नियुक्त किया गया है और ये असमानता और भेदभाव के खिलाफ लड़ाई और वंचितों को सशक्त बनाने की ओर ध्यान केंद्रित करते हुए सतत विकास लक्ष्यों के प्रति समर्थन जुटाने का कार्य करेंगी, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा किसे अपना सद्भावना राजदूत नियुक्त किया गया? पद्मा लक्ष्मी को, ठीक है, यूएनडीपी, ठीक है, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम। अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर, भारत और किस देश के साथ संयुक्त अभ्यास अल नागाह 2019 का तीसरा संस्करण आयोजित करेगा? करेक्ट आंसर था इसका ऑप्शन डी ओमान के साथ, ठीक है। सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था। देख, देख लेते हैं दोस्तों आज का सवाल क्या है हमारा। आज का क्वेश्चन है, स्वच्छ सर्वे 2019 के तहत किस शहर को सबसे स्वच्छ शहर का पुरस्कार मिला है? फटाफट इसका आंसर कमेंट बॉक्स में लिखिए और सारे डिटेल के साथ लिखेंगे आप लोग, क्योंकि मैं आपको सारे डिटेल बताता हूँ। प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें इस वीडियो को और चैनल को Subscribe जरूर करें, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें। प्लीज़ लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें इस वीडियो को अपने जितने भी आपके पास व्हाट्सएप और फेसबुक पर स्टडी से रिलेटेड ग्रुप है सभी में इसको शेयर कर दीजिए।
ठीक है। और दोस्तों आप डेली मॉर्निंग में पाँच बजे जरूर देखा करें करेन्ट अफेयर्स की वीडियोस, मॉर्निंग में देख लिया करें, हर एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। करेन्ट अफेयर्स काफ़ी स्कोरिंग है, हर एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। तो मिलते हैं फिर दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहिए, आप व्यस्त रहिए, पढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।